Hello everyone, this channel is completely dedicated to one day exams. One day exams मतलब ऐसे वो एग्ज़ाम्स जिनको हमें सिर्फ एक दिन में या कुछ ऐसे दो तीन दिन में पढ़ना होता है और अपने सब्जेक्ट्स क्लियर करने होते हैं। तो ऐसा एक सब्जेक्ट हमने आज उठाया है और वो है Projectmanagementandentrepreneurship. ये ए के टी यू के सिलेबस के अकॉर्डिंग है, आप सब्जेक्ट कोड देख सकते हैं, ये सब्जेक्ट कोड है। और हमारा मोटो, हमारा मोटो इतना रहेगा कि हम उतना पढ़ें जिससे हमारा एग्ज़ाम अच्छे मार्क्स से क्लियर हो जाए। तो इसमें जो हम पहला टॉपिक अभी उठाएँगे, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए, कि entrepreneurship है क्या, what is entrepreneurship and what are its need and scope. बस इतना पढ़ेंगे इस वीडियो में, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। पहले बोला है what is an entrepreneur, what are the characteristics of an entrepreneur. Entrepreneur है क्या और उसके क्या कैरेक्टरिस्टिक हैं। तो दोस्तों पहले हम समझते हैं कि entrepreneurship, entrepreneurship is derived from the word entrepreneur, that is individuals who were undertakers, meanings, meaning who took the risk of new enterprise. New enterprise पे फोकस करना इंपॉर्टेंट है। न्यू एंटरप्राइज पे क्यों? क्योंकि मान लीजिए कि हमारे पास कोई एक बिजनेस आइडिया है, हर बिजनेस आइडिया entrepreneurship नहीं होती है। Entrepreneurship वही आइडियाज़ इन्वॉल्व करते हैं, entrepreneurship वही चीज़ होती है जिसमें कुछ नया या इनोवेटिव होगा। जैसे मान लीजिए अगर हमें कोई रेस्टोरेंट का रेस्टोरेंट खोलना है, तो रेस्टोरेंट खोलना कोई entrepreneurship नहीं है, क्योंकि ऐसे तमाम सी चीज़ें पहले से खुली हुई हैं और चल रही हैं, उसमें आप नया क्या कर रहे हैं वो डिपेंड करता है। अब मान लीजिए कि अगर फूड वहाँ पर, अ, वेटर्स की जगह रोबोट्स सर्व कर रहे हों, या फिर जो खाना बनाने की, अ, लोग हैं तो वो वहाँ पर लोग की जगह मशीन बना के दे रही हो, तो वहाँ पर हम कह सकते हैं कि हाँ कुछ इनोवेशन या क्रिएटिव चीज़ें लगी हुई हैं जो अभी बाकी जगह पर एम्प्लॉयड नहीं हैं, तो हम कहेंगे कि वो एक entrepreneurship या एंटरप्रेन्योरल, अ, चीज़ है। आजकल वो आप अगर देखे होंगे Shark Tank India, Shark Tank आता है तो वहाँ पर आपने ये वर्ड कई बार सुना होगा, एंटरप्रेन्योर है या फिर एक स्टार्टअप है, तो वहाँ पर सारी चीज़ें जितनी इनोवेटिव तरह से हम अगर कोई चीज़ करते हैं तो हम उसको entrepreneurship के दायरे में डालते हैं। अदरवाइज़ हर बिजनेस मॉडल entrepreneurship नहीं होती है। इसलिए यहाँ पर who undertook the risk of new enterprise, ये इंपॉर्टेंट है। फिर ये देखते हैं कि अलग-अलग लोगों ने उसके बारे में क्या कहा है। तो एडम स्मिथ कहते हैं कि entrepreneur is an individual who forms an organization for commercial purpose.
एंटरप्रेन्योर क्या है? एंटरप्रेन्योर कौन है? हमने कोई एक स्टार्टअप, जैसे मैंने अगर कोई स्टार्टअप शुरू किया कोई इनोवेटिव आइडिया के साथ, तो मैं एक एंटरप्रेन्योर हुई। और जो स्टार्टअप मैंने शुरू किया उस उस चीज़ के लिए उसको कहेंगे entrepreneurship. वो एक आ, मैंने इनिशिएटिव लिया, तो वो हुआ कि मैंने entrepreneurship किया और मैं एज एन इंडिविजुअल, वो जो इंडिविजुअल रेफर करेगा वो होगा एक एंटरप्रेन्योर। तो entrepreneur is individual who forms an organisation for commercial purpose, या फिर entrepreneur is a change agent who transforms resources into useful goods and services, thus creates the circumstances leading to industry growth. अब यहाँ पर एक और टर्म देखिए, यूजफुल गुड्स एंड सर्विसेज, दो टर्म यूज़ किया गया है। तो ऐसा नहीं है कि आप अगर कोई प्रोडक्ट सर्विस दे रहे हैं तो प्रोडक्ट बना रहे हैं या फिर ऐसी कोई सर्विस दे रहे हैं तो दोनों ही entrepreneurship में आएगी। जैसे मान लीजिए अभी मैंने आपको एक रेस्टोरेंट का एग्जाम्पल दिया, तो वहाँ पर अगर सर्विस रिलेटेड चीज़ दे रहे हैं कि अगर आप जो वेटर दे रहा है वो आपने वेटर ह्यूमन वेटर की जगह अगर रोबोट सर्व कर रहे हैं तो वहाँ पर वो सर्विस रिलेटेड आ गया। और अगर आपने कुछ ऐसा प्रोडक्ट कोई और दूसरे एग्जाम्पल में अगर आपने कुछ ऐसा एक इनोवेटिव प्रोडक्ट बनाया है जो और कोई मार्केट में अभी नहीं बनाया है, तो वो क्या होगा, वो गुड्स में आ गया कि आपने एक एकदम डिफरेंट प्रोडक्ट बनाया और उसकी यूटिलिटी से फिर आप एक इम्पैक्ट लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर गुड्स एंड सर्विसेज दोनों ही केस में अगर आप कुछ इनोवेटिव तरह से कुछ कर रहे हैं तो वो एक entrepreneurship के अंडर आ जाएगा। ऐसे दो तीन डेफिनेशंस और हैं, बट एग्जाम में आप एक दो भी लिख देंगे चल जाएगा। फिर आते हैं उसके कैरेक्टरिस्टिक पे कि कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एन एंटरप्रेन्योर क्या है। तो पहला है कि entrepreneur is always optimistic. Optimistic का क्या मतलब होता है? मतलब एक पॉजिटिव आउटलुक वाला होना चाहिए। Positive outlook is very important. अगर हम कोई चीज़ काम नया शुरू करने जा रहे हैं और उसके लिए हमारे पास अगर नेगेटिविटी है उसको लेकर के, या फिर एक डर है कि आ, कि क्या मतलब हम उसको उतना रिस्क नहीं ले पा रहे हैं कि हम उसके लिए आगे बढ़ें, तो फिर हम वो काम नहीं कर पाएंगे। एंटरप्रेन्योर का एक बेसिक रिक्वायरमेंट है कि उसको हमेशा अपना आउटलुक वो है वो पॉजिटिव रखना पड़ेगा। तो he should be optimistic, he has the desire to succeed. Succeed सब करना चाहते हैं, उसकी डिज़ायर भी ज़रूरी है। हम चाहते हैं कि हमें सक्सेस मिल जाए, लेकिन उस सक्सेस के लिए कुछ काम भी करना पड़ता है और डिज़ायर सिर्फ छोटी मोटी नहीं, एक अच्छे लेवल की डिज़ायर होनी चाहिए।
फिर नेक्स्ट है he possess risk risk taking ability. Risk लेने की क्षमता होनी चाहिए, क्योंकि अगर हम कुछ नया काम करने जा रहे हैं, हो सकता है वो पास हो जाए, हो सकता है वो फेल हो जाए, दोनों ही केस में। तो रिस्क लेने की क्षमता होनी बहुत ज़रूरी है। फिर नेक्स्ट है entrepreneur contains managerial skills. Managerial skills आप किसी भी फील्ड में जाएंगे मैनेजरियल स्किल्स इंपॉर्टेंट होती ही हैं। बिना उसके आप कितना भी अच्छा प्रोडक्ट या सर्विस दे दे, अगर आप मैनेज नहीं कर पा रहे हैं तो उसका कोई मीनिंग नहीं रह जाता है, वो लॉन्ग टर्म में आपको सक्सेस नहीं दे पाएगा। लीडरशिप क्वालिटी तो होनी ही चाहिए कि आप, आपने अगर कोई चीज़ इनिशिएटिव लिया है, आपने, आप लीडर हैं, आपके अंडर अगर दस लोग और दस इनिशियली दस लोग हैं, फिर धीमे धीमे जैसे जैसे वो एक्सपैंड करेगा पचास लोग सौ लोग और लोग काम करेंगे, तो आप में एक लीडरशिप क्वालिटी होनी चाहिए। फिर he is always ready to fulfil his commitment. Commitment, business में कमिटमेंट इंपॉर्टेंट होता है कि आपने अगर अपने क्लाइंट से या कस्टमर से कोई कमिटमेंट की है तो आप उसको फुलफिल करने के लिए भी रेडी रहिए, इवन if अगर आपको लॉस भी देखना पड़े तो। आप अगर कमिटमेंट आपने बातों पे ही नहीं रह पा रहे हैं तो आपका मार्केट में ज़्यादा रह पाना मुश्किल हो जाएगा। तो कई बार होता है कि अपने खुद लॉस बेयर करके हम अपने कस्टमर्स को प्रॉफिट कराते हैं। क्यों? क्योंकि हमारी मार्केट में रेपुटेशन बनी रहे। नेक्स्ट है urge to learn new things. अगर अब अगर हमें इनोवेट करना है या कुछ नया क्रिएट करना है तो बिना पढ़े या सीखे नहीं होगा, तो हमें हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखते रहना है। And future and result oriented, सिर्फ काम करना मोटो नहीं होना चाहिए, रिजल्ट भी होना चाहिए और फ्यूचर में क्या आने की, फ्यूचर में क्या मार्केट है। जैसे टेक्नोलॉजी, अगर मैं मोबाइल की बात करूं, आज से दस साल पहले अगर कोई ये फ्यूचर रखे कि हाँ मोबाइल का इस तरह से एडवेंट हो जाएगा, तो उसका एक डिफरेंट आउटलुक होता उस समय पे। आज के डेट में हम देख रहे हैं मोबाइल हमारे ज़िंदगी का एक हिस्सा हो चुका है। तो इस तरह की फ्यूचर की जो चीज़ें हैं उस पर ध्यान रखते हुए और रिजल्ट पे ध्यान रखते हुए होना चाहिए। नेक्स्ट है always have a vision. Vision किसी काम को करने के से पहले या फिर हम अगर जा रहे हैं तो कुछ ना कुछ एक हम कहीं पर भी निकलते हैं तो एक डायरेक्शन हम सोच के चलते हैं कि इस डायरेक्शन पे हमें जाना है और उस डायरेक्शन पे चलते हैं। अगर बिना सोचे समझे अगर चलेंगे तो दिक्कत होगी आगे। He needs impedance in his work. Impedance मतलब regular consistency. And entrepreneur is cooperative and has quality control capacity. Cooperative ऐसा नहीं कि आप हर किसी से लड़ रहे झगड़ रहे हैं, आपको कोऑपरेशन के साथ ही रहना है। मार्केट में अगर कॉम्पिटिटर्स हैं तो उनके साथ भी आपको एक हेल्दी कंपटीशन बनाते हुए चलना है। और क्वालिटी कंट्रोल कैपेसिटी, अपनी क्वालिटी को डिग्रेड नहीं करनी है।
काम भी करना है, प्रोडक्ट सर्विसेज बेस्ट लाने हैं without degrading its quality. He has a desire to do something new, नया करने की इच्छा होनी चाहिए। ऑलवेज इनोवेटिव, कुछ इनोवेशन होना चाहिए। He has problem solving ability. अगर हम कुछ नया इनोवेशन कर रहे हैं, इनोवेशन कहाँ से आएगा? पहले हम किसी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करेंगे। He has problem solving ability. Problem solving ability का मतलब कि अगर मार्केट में हम कोई देख रहे हैं कि एग्जिस्टिंग प्रॉब्लम है और उसका हमें कुछ समाधान या सोल्यूशन चाहिए, तो वो तभी होगा जब हम उसके लिए काम करेंगे। तो यही है कि प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना और उसके लिए सोल्यूशंस निकालना, यही है एक प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी। और वो अगर वो सोल्यूशन ही इनोवेटिव है तो वो एंटरप्रेन्योर हो जाएगा। He possess high level of expectation. Expectation मतलब खुद से, अपने काम से, जिससे कि जो हम काम कर रहे हैं उसका टेन एक्स रिजल्ट हमको मिल सके। यहाँ पर ये पंद्रह पॉइंट दिए हैं, अगर आप आठ दस पॉइंट भी लिखते हैं और उसको एक्सप्लेन कर देते हैं तो आपके ठीक ठाक नंबर बन जाएंगे। नेक्स्ट आता है define the term entrepreneurship, differentiate between entrepreneur and entrepreneurship. Entrepreneurship क्या है ये मैंने अभी बताया, एंटरप्रेन्योर होता क्या है वो भी मैंने बताया। थोड़ा सा और उसको देख लेते हैं कि entrepreneurship is a creative activity. Creative activity क्यों, ये मैंने आपको अभी बताया कि बिन अगर कोई चीज़ क्रिएटिव है तभी वो entrepreneurship की कैटेगरी में आएगी। अगर कोई रेगुलर बिजनेस है, कोई सैलून का बिजनेस है या ऐसी कुछ चीज़ है जिसमें आ, सभी कर रहे हैं, मार्केट में कुछ नया चीज़ नहीं है, तो वो वहाँ पर क्रिएटिविटी अगर इन्वॉल्व नहीं है तो वो entrepreneurship नहीं होगा। Entrepreneurship is the propensity of mind to take calculated risk. Calculated risk ये वर्ड आप अपने एग्जाम पेपर्स में हाईलाइट करके लिखिएगा क्योंकि इससे नंबर बन जाएंगे। कैलकुलेटेड रिस्क क्यों? क्योंकि ऐसा नहीं है कि अगर हम कोई चीज़ बना रहे हैं तो हम अपना हर चीज़ दांव पे लगा करके बनाएंगे। हम उतना ही रिस्क लेंगे जिससे हमें, हम अगर गिरें तो हम संभल सकें। ऐसा नहीं कि गिर गए तो बस बर्बाद ही हो गए। तो कैलकुलेटेड रिस्क लें with confidence to achieve a pre determined business और इंडस्ट्रियल ऑब्जेक्टिव। विथ कॉन्फिडेंस, एक कैलकुलेटेड रिस्क, एक नापा तोला समझ करके सारी चीज़ें स्टडी करके, कैलकुलेटेड रिस्क का मतलब है कि स्टडी करके हम काम करें, ऐसा नहीं कि बस कुछ सोचा और उसमें कूद गए, ये नहीं करना है। पहले मार्केट को पढ़िए, उसकी साइज़ को पढ़िए, उसमें कितना हम लगा सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कितना हो जिससे हमें अगर तुरंत रिटर्न नहीं मिल रहा है तो कितने टाइम पे हमको रिटर्न मिलना स्टार्ट होगा, ये सारी चीज़ें हैं रिस्क देख करके और कॉन्फिडेंस के साथ फिर हम अपना जो हमारा ऑब्जेक्टिव है उसके लिए जाना। ठीक।
फिर नेक्स्ट आते हैं कि entrepreneurship is doing things that are generally not done in the ordinary course of business. जैसा कि हमने पढ़ा कि जो ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस है वो नहीं करना है, not done. अगर वो हो रहा है तो वो entrepreneurship नहीं है। Now innovation में भी इन इनोवेशन किन किन चीज़ों में हो सकता है, तो हो सकता है कि एक न्यू मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस हो, कि हम कोई मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस ही एक नए तरह से बना रहे हैं, कि कोई प्रोडक्ट था जो नॉर्मल तरह से बन रहा था, अब हम उसको एक डिफरेंट तरह से बना रहे हैं, तो वो हमारे entrepreneurship में आ जा रहा है, which has not been tested and commercially exploited. Commercially exploited मतलब कि अभी तक उसका यूज़ नहीं किया गया है किसी के भी द्वारा। फिर introduction of new product with which the consumers are not familiar, और new quality in an existing product, मतलब कुछ नया प्रोडक्ट बना देना या फिर कोई जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है उसी में कुछ नया क्वालिटी ऐड कर देना जो अभी तक मार्केट में नहीं है। फिर locating new sources of raw material, या रॉ मटेरियल ऐसे उन सोर्सेज से ड्रॉ करना या उन चीज़ों का इस्तेमाल करना जो कि, अ, अभी प्रेजेंटली मार्केट में नए हैं। जैसे आजकल, अ, कुछ इको फ्रेंडली का सिस्टम चल रहा है, हर कोई हर प्रोडक्ट अपने लेबल में लिखाता है कि वो इको फ्रेंडली है। तो जो लेदर बैग्स होते हैं हमारे, कहते हैं कि चमड़े का बन रहा है, तो अब उसको हटा करके ऐसी ग्रीन चीज़ों से बनाई जा रही है। जो रॉ मटेरियल यूज़ कर रहे हैं हम चीज़ों को बनाने के लिए, वो कह रहे हैं इको फ्रेंडली है। जो हमारे, अ, प्रिजर्वेटिव्स ऐड होते हैं फूड आइटम्स में, तो उसको प्रिजर्वेटिव की जगह हम कुछ और ऐड करते हैं या प्रिजर्वेटिव हटा दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम, हम, अ, हेल्थ के बारे में बात कर रहे हैं, तो जो रॉ मटेरियल या जो आइटम्स हम उसमें डाल रहे हैं, तो हेल्थ कॉन्शियस भी हो रहे हैं लोग, और उससे हमारा जो new source of raw material है, पर्स के केस में हो गया या फिर ऐसे कोई जो, जो रॉ मटेरियल को ही हम बदल दे रहे हैं, तो हमारा प्रोडक्ट तो वही रह रहा है कि वो पर्स ही बना करके दे रहा है, लेकिन जो रॉ मटेरियल जिस चीज़ से बन रहा है वो डिफरेंट हो जा रही है, तो वो भी इनोवेशन में आ गई। और semi finished product that was not exploited earlier. Opening a new market where the company products were not sold earlier. ऐसी जगह, ऐसे मार्केट में जाए जहाँ पर पहले कम, कोई रीच ना किया हो। अब मान लीजिए कि हम एक, हमें एक स्कूल खोलना है, हम ऐसी जगह खोलते हैं जहाँ पर ऑलरेडी उस, अ, एरिया में सात आठ स्कूल्स हैं, तो वहाँ पर हमारा कंपटीशन बहुत ज़्यादा होगा। बट हम एक रूरल एरिया में जाकर के स्कूल खोलते हैं, ऐसी जगह जहाँ पर को, किसी, कोई स्टूडेंट नहीं, कोई स्टूडेंट स्कूल नहीं जाता है, जा नहीं पाता है क्योंकि वहाँ पर एसेस नहीं है, तो हम ऐसी जगह अगर खोलते हैं तो वहाँ पर हमको स्टूडेंट मिलने की उम्मीदें ज़्यादा रहती हैं। तो वहाँ पर हम कहेंगे कि हाँ ठीक है, इसने ये लोकेशन फाइंड आउट किया कि इस लोकेशन पे हमको वो चीज़ें या हमारा बिजनेस या जो स्कूल का मॉडल है वो बढ़ रहा है। फिर developing a new combination of means of product.
जो हमारे प्रोडक्ट हैं उसके कुछ नए कॉम्बिनेशंस बनाने, कोई भी केमिकल फार्मूला कुछ भी ऐसा बना दिया जिसका जो पहले नहीं था, हमने कुछ नया बना दिया, तो वो भी हमारा एक entrepreneurship में आ गया। सॉरी, ये दिखा नहीं था। नेक्स्ट आता है फिर ये एक फ्लो चार्ट डायग्राम से आप एक डायग्राम से देख सकते हैं कि entrepreneurship है क्या, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एन entrepreneurship. तो सबसे पहले हाईलाइटेड में क्या रखा गया है, एक्सेप्टिंग चैलेंज। चैलेंज एक्सेप्ट करना कि हम इस इनिशिएटिव को लेने के लिए तैयार हैं। फिर डिसीजन मेकिंग कि आप एज एन एंटरप्रेन्योर क्या है तो आपको डिसीजन लेना है, रिस्क टेकिंग होना चाहिए, इनोवेशन होना चाहिए। फिर ये सब अगर आप कर ले रहे हैं तो फिर आप एक ऑर्गेनाइजेशन बना पा रहे हैं। ऑर्गेनाइजेशन बनाने के बाद क्या आपकी स्किलफुल मैनेजमेंट है कि नहीं है, स्किलफुल मैनेजमेंट फिर मेकिंग द एंटरप्राइज ऑफ सक्सेस। और फिर उन ये सारी चीज़ें जब हो जा रही हैं तो क्या आप अपने एंटरप्राइज को सक्सेसफुल या कामयाब बना पा रहे हैं कि नहीं बना पा रहे। अगर ये सारी चीज़ें आप कर पा रहे हैं तो आपकी जो entrepreneurship होगी वो अच्छे या एक सक्सेसफुल entrepreneurship होगी। नेक्स्ट आते हैं फीचर्स पे। तो फीचर्स क्या क्या हैं इस entrepreneurship के? तो मेन फीचर्स क्या है कि economic involves creation and operation of an enterprise. बिना इकोनॉमी के तो कुछ नहीं चलता। तो पहले आपको बनाने के लिए भी, क्रिएट करने के लिए भी और उसको ऑपरेट कराने के लिए भी, दोनों ही केस में इकोनॉमी चाहिए। नेक्स्ट है क्रिएटिव, इन्वॉल्व्स इनोवेशन, इनोवेटिव प्रोसेस, अभी बताया आपको। पर्पसफुल होना चाहिए। पर्पस हमारा कोई भी, अगर हम कुछ नया बना रहे हैं, प्रोडक्ट बना रहे हैं या सर्विस दे रहे हैं, तो ऐसा होना चाहिए जो जिसका एक गोल ओरिएंटेड हो। Seeking to earn profits, goal oriented activity, उसका एक स्पेसिफिक गोल हो और प्रॉफिट ओरिएंटेड हो। अगर आप कोई सोशल एंटरप्राइज कर रहे हैं तो फिर वो entrepreneurship एक सोशल entrepreneurship हो गया, वो डिफरेंट हो गया। यहाँ पर हम जो कर रहे हैं वो एक बिजनेस के लिए कर रहे हैं और बिजनेस में हमारा सबसे पहला जो रिक्वायरमेंट होता है वो प्रॉफिट होता है। बिना प्रॉफिट के कोई बिजनेस में ना कोई इन्वेस्ट करता है और ना ही कोई उसमें काम करना चाहता है। Then risk bearing, risk bearing is inherent, risk तो चाहिए ही चाहिए आपको, risk taking capability. Organisation involves organisation building capabilities, आप एक ऑर्गेनाइजेशन खड़ा करने की क्षमता रखें अपने दम पर। ह्यूमन रिलेशंस, जब आप खड़ा कर रहे होंगे धीमे धीमे लोग और जुड़ते जाएंगे और जैसे जैसे लोग और जुड़ते जाएंगे आपको उनके साथ रिलेशन बनाना उतना ही ज़रूरी होता जाएगा। हेल्दी रिलेशन होना चाहिए क्योंकि तभी आपका ऑर्गेनाइजेशन ग्रो करेगा। ऑर्गेनाइजेशन का हम देख नेक्स्ट है हमारा flexibility. Flexibility is the hallmark of a successful entrepreneur. एक अगर बहुत आप रिजिड हैं किसी चीज़ को लेकर के तो मार्केट में आपका सर्वाइव कर पाना उतना ही मुश्किल हो जाएगा, आपको फ्लेक्सिबल भी होना पड़ेगा। नेक्स्ट है इनोवेशन। स्किल्स, स्किल्स तो आनी चाहिए, special skills to handle the situation. Values, values is an attempt to create value recognition of business opportunity to bring a project to fruition. Values are equally important with profits. तो entrepreneurship is a multi dimensional concept, it is an art as well as science. ये क्यों हुआ ये सारा हम ऊपर देखें। अब आता है फेजेस ऑफ एंटरप्रेन्योरियल डेवलपमेंट। तो कितने फेज हैं? तो इनिशियल फेज, इनिशियल फेज में क्या है कि creation of awareness of entrepreneurial opportunity based on survey. पहले हमने सर्वे किया कि किसी प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई।